नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं LiFi technology के बारे में और एक Leh-Ladakh से आ रही वीडियो के बारे में। एक बहुत बड़े इंजीनियर है, बहुत बड़े आदमी है, sonam wangchuk, उन्होंने एक वीडियो डाली है। आ, उनका ये कहना है कि एक LiFi technology जो satellite Internet को भी पीछे छोड़ सकती है। उनके यहाँ पर एक स्कूल है जो बहुत सुदूर इलाके में है, जहां पर Internet की कनेक्टिविटी नहीं आती। आपको पता होगा Leh-Ladakh पहाड़ी इलाका है, वहां पर नॉर्मल जैसे आप टावर वगैरह लगाते हो वैसे वहां नहीं लगाए जा सकते, और टावर अगर लगाते भी हैं तो बहुत बड़े पहाड़ हैं, उनके पीछे, पहाड़ के पीछे तो कनेक्टिविटी आ ही नहीं सकती। पहाड़ इतने मोटे और बड़े होते हैं कि इनके थ्रू नेटवर्क पास नहीं हो सकते। सो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम उनके यहाँ थी। वहां पर एक स्कूल है जहां पर Internet उन्हें प्रोवाइड कराना था। उनका ये कहना है कि दो हज़ार बीस तक तो उनके यहाँ Internet वगैरह की कोई ज़रूरत भी नहीं थी और कुछ वो खुश थे, बट कोविड आ गया तो फिर Internet की ज़रूरत है ऑनलाइन क्लासेस के लिए, लोगों के काम के लिए, आपको मालूम होगा, तो वहाँ Internet प्रोवाइड कराना था। तो उन्होंने नवटेक नाम की एक कंपनी है जो इंडिया की एक कंपनी है और पूरी दुनिया में बहुत मानी हुई कंपनी है जो कि LiFi technology के प्रोडक्ट्स बनाती है। तो उन्होंने उनके साथ कोलैबोरेशन करके, पार्टनरशिप करके एक ऐसा सॉल्यूशन निकाला कि पहाड़ के पीछे भी कनेक्टिविटी दी जा सकती है, और ये कनेक्टिविटी पूरी मेड इन इंडिया प्रोडक्ट से दी गई है और बहुत ही स्मार्ट तरीके से दी गई है। अगर ये टेक्नोलॉजी पूरे वर्ल्ड में इस्तेमाल की जाए तो satellite Internet का नामो निशान मिट जाएगा, मतलब उसका कोई एप्लीकेशन नहीं रहेगा। Satellite Internet आपको पता होगा बहुत महंगा है, इसके लिए आपको कम से कम सात हजार से भी ज्यादा रुपए महीने के फिक्स देने ही पड़ते हैं और इतना रिलायबल और इतनी अच्छी स्पीड भी देखने को नहीं मिलती। तो सबसे पहले ये बात करते हैं कि LiFi technology होती क्या है। आपने वाईफाई का नाम सुना होगा, LiFi का नहीं सुना होगा। तो LiFi technology एक्चुअली लाइट के थ्रू आपका Internet ट्रैवल करता है, लाइट से Internet चलता है। इसमें जो Internet की तरंगे हैं या जो भी Internet है उसको लाइट में कन्वर्ट किया जाता है एंड then बीम, एक लाइट बीम की तरह थ्रो किया जाता है। इसमें एक सेंडर होता है, एक रिसीवर होता है। तो यहां पर क्या होता है, पहले जो हमारा Internet है, जो कनेक्टिविटी है, उसको लाइट के फॉर्म में कन्वर्ट किया जाता है, लेजर लाइट के उसमें। उसके बाद वो लाइट ट्रैवल करती है और वहां पर एक रिसीवर होता है, एक सेंडर होता है एंड देन एक उस लाइट का रिसीवर होता है। उस लाइट को रिसीव करता है, देन उसको वो Internet में कनेक्ट कर कन्वर्ट करके आपके कंप्यूटर सिस्टम्स में नॉर्मल Internet के तरीके से आ जाता है। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है, इसमें ज़्यादा पावर की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। तो उन्होंने क्या किया, ऐसे कोलैबोरेशन किया और नवटेक कंपनी को बुलाया Ladakh में ऊपर। अब ये कंपनी के लोग आए, चीज़ें दी, तो सेंडर और रिसीवर दे दिए। तो पहले तो इन्होंने कहा नॉर्मल कंपनियों को, मोबाइल कंपनियों को कि भाई हमारे यहाँ Internet लगाओ। तो उन्होंने बोला आपके यहाँ तो आ नहीं सकता भाई, पहाड़ है आपके यहाँ, तो हम टावर कैसे लगाएंगे? हम टावर लगाएंगे भी क्योंकि पहाड़ के उस साइड कनेक्टिविटी है, इस साइड नहीं है, तो कैसे लगाएंगे? तो बोला आप पहाड़ के ऊपर लगाओ ना, पहाड़ को ऐसे क्यों देख रहे हो कि ये अड़चन है, पहाड़ को टावर की तरह इस्तेमाल करो।
तो बोला ठीक है कर देंगे, लेकिन ऊपर तक जनरेटर कौन ले जाएगा भाई, ऊपर तक पावर कौन लेके जाएगा? तो बोले ठीक है तो सोलर लगा दो। बोला सोलर लगा देंगे तो बैटरी लगानी पड़ेगी, तो बैटरी लगाएंगे तो बैटरी तो ब्लास्ट हो जाएगी, ऊपर तो जम जाएगी, वो माइनस कितना चला जाता है टेम्परेचर वहां का। अच्छा ये बात है। तो वो पहले भी बहुत सारे स्कूल्स वगैरह को या जो रिसर्च इंस्टीट्यूट है उसे माइनस ट्वेंटी डिग्रीज में भी प्लस ट्वेंटी डिग्री का टेम्परेचर वो रख चुके हैं। तो आइसोलेशन वगैरह करके या कुछ ऐसी टेक्निक इस्तेमाल करके गर्म रखा जा सकता है। तो उन्होंने ड्रम्स के ऐसे ऐसे कंटेनर बनाए जिसमें बैटरी अगर बाहर फ्रीजिंग टेम्परेचर से भी ट्वेंटी टेम्परेचर नीचे चला जाता है, ट्वेंटी पॉइंट नीचे चला जाता है, तो भी उस ड्रम के अंदर ऐसा टेम्परेचर मेंटेन किया जा सकता है धूप से या किसी तरह से कि वो जो बैटरी है वो ज़्यादा ठंडी नहीं होगी, जमेगी नहीं। आपको मालूम है बैटरीज वगैरह अगर एक पॉइंट से ज़्यादा ठंडी हो जाए तो उसमें केमिकल रिएक्शन होना बंद हो जाता है, और बैटरीज में अगर केमिकल रिएक्शन होना बंद हो जाए तो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस ही नहीं होगी, क्योंकि बैटरीज केमिकल रिएक्शंस पर काम करती हैं, आपको मालूम होगा। तो उन्होंने ये सोल्यूशन भी निकाला और ऊपर बिजली के लिए सोलर पैनल इस्तेमाल कर दिए। सोलर पैनल की जो लाइफ होती है वो औसतन 25 साल होती है। अगर आप एक सोलर पैनल लगा लें तो 25 साल तक वो बिजली देता रहेगा, एक जो आइडल कंडीशन में अगर उसकी सफाई होती रहे और उसके पॉइंट्स पे जंक वगैरह ना लगे, जंक वगैरह ना लगे तो वो 25 साल तक चलता रहता है। हाँ, उसकी एफिशिएंसी थोड़ी कम हो जाती है, बट फिर भी 25 साल तक एक सोलर पैनल चलता रह सकता है, बस बैटरीज बदलने की जरूरत पड़ेगी। तो ये वहां पर उन्होंने तिगड़म लगाया और उन्होंने फिर क्या किया, ऊपर से जो ऊपर तक वो Internet ले गए वहां से, वो नीचे से लेजर से ले गए और वो भी फिर नीचे स्कूल में लेजर से ले गया। वो लेजर लाइट के थ्रू ट्रैवल किया और वो Internet वहां पर स्कूल में आ गया जियो का। तो 400 एमबीपीएस से कितनी स्पीड मिलने लगी, जो कि बहुत ज्यादा होती है पहाड़ी एरिया में जहां पर Internet है ही नहीं, तो वहां के लिए ये बहुत सारी स्पीड, बहुत ज्यादा स्पीड होती है, लोगों को कनेक्टिविटी मिल गई, वो चलाने लगे। देखो, लाइट के फॉर्म में Internet का ट्रैवल करना कोई नई चीज नहीं है, लेकिन मीडियम यहां पर पुराना है। वो कैसे? आपको फाइबर ऑप्टिक का नाम पता है, आपके घरों में लगा होगा। कभी फाइबर ऑप्टिक के तार को काट के देखना, अपने तार को मत काट लेना, कहीं से देख के देख लेना, उसके अंदर ना कॉपर का वायर नहीं होता है, उसके अंदर फाइबर का वायर होता है, कांच जैसा, अगर मैं साधारण भाषा में कहूं तो ट्रांसपेरेंट कांच जैसा, बहुत बाल जैसा कुछ होता है। उसके अंदर जो Internet ट्रांसफर होता है, जो आपके यहां तक आता है, वो इलेक्ट्रिक करंट के फॉर्म में नहीं आता है, वो लाइट के फॉर्म में आता है। आपको मालूम होगा लाइट की स्पीड बहुत फास्ट है और अगर Internet लाइट के फॉर्म में ट्रैवल करे तो बहुत फास्ट पहुंचाया जा सकता है। यहां पर कुछ भी अलग नहीं है। जो LiFi technology है, यहां पर मीडियम हवा है, हमारा वातावरण है, और फाइबर ऑप्टिक में मीडियम वो ग्लास का तार है पतला सा जो फाइबर ऑप्टिक में चल रहा है। फाइबर ऑप्टिक एक कांच जैसा ही तो होता है, उसका भी आविष्कार भारत में ही हुआ था, मैं आपको बता दूं। तो LiFi technology इससे काम में लाई जा सकती है। satellite Internet का इजाद ऐसे ही हुआ था कि पहाड़ों में, सुदूर इलाकों में स्पेस से डायरेक्ट Internet प्रोवाइड किया जाए, लेकिन अगर ऐसे छोटे छोटे LiFi के सेंटर्स पहाड़ों में लगा दिए जाएं तो हमें स्पेस Internet की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। इसके पावर की लागत भी 100 वाट के आसपास होती है, तो ज्यादा किलो वाट के हमें जनरेटर लगाने की जरूरत नहीं है। और इंडिया में ही नहीं, दुनिया में जहां भी पहाड़ है जहां Internet नहीं आता, पूरी दुनिया में, ईरान में कह लो, अफगानिस्तान में कह लो, ऐसे बहुत सुदूर इलाके हैं जहां पर Internet नहीं है, कनेक्टिविटी नहीं है वहां पर। satellite फोन चलते हैं, वो सब चलते हैं, और यही तो देखते हुए आईफोन अपना satellite कम्युनिकेशन <laughs> लेके आया है। लेकिन सोच के चलो कि भारत की जो नवटेक कंपनी है, ये नवटेक वायरलेस है, ये नेटवर्क ऑपरेटर के साथ मिलके, ये सब मिलके अगर ये टेक्नोलॉजी हर पहाड़ी एरिया में ले आए तो फिर आईफोन के satellite कम्युनिकेशन को कोई नहीं पूछेगा, इलन मस्क के स्टारलिंक को कोई नहीं पूछेगा, और ये बहुत सस्ती टेक्नोलॉजी बहुत अच्छे तरीके से काम कर सकती है। मेरी राय में ये बहुत ही स्मार्ट तरीका है Internet पहुंचाने का पहाड़ी एरियाओं में। अब मुझसे लोग पूछेंगे सागर भाई क्या ये ग्राउंड पर Internet प्रोवाइड करने के लिए यूज हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता, लेकिन ये सही नहीं होगा क्योंकि यहां पर आप कितनी जगह पर बीम छोड़ोगे। हाँ, ऐसा हो सकता है कोई ऐसा लगे जो हर जगह हर तरफ बीम छोड़े तो वो ठीक है। पहाड़ों में प्रॉब्लम पता है क्या है, आप फाइबर ऑप्टिक बिछाओगे ना तो पर किलोमीटर के हिसाब से आपको एक करोड़ रुपए से भी ज्यादा देना पड़ेगा, पर किलोमीटर में एक करोड़ या सात करोड़ से भी ज्यादा, क्योंकि यहां पर क्या है, सिर्फ जमीन की खुदाई नहीं हो रही है, पहाड़ के बीच से सुरंग बना रहे तार के लिए, तो काफी महंगा है। तो वहां इलाके के लिए LiFi technology बहुत अच्छी हो सकती है। तो यहां पर ना साधारण भाषा में सिर्फ Internet को लाइट में कन्वर्ट किया जा रहा है, देन लाइट को फिर Internet में कन्वर्ट किया जा रहा है। एक लाइट का जलना बुझना जलना बुझना zero one zero one zero one format को रेप्लिकेट करता है। आपको मालूम होगा डिजिटल दुनिया में जो भी कंप्यूटर्स चल रहे हैं वो बाइनरीज पर ही चल रहे हैं, off and on zero one zero one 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 zero zero one, इसी इंस्ट्रक्शन से पूरा कंप्यूटर काम कर रहा है। हर ये जो अभी आपके घर में मोबाइल फोन है, कंप्यूटर है, टैबलेट है, इस सभी इसी सिद्धांत पर काम कर रहे हैं। जो डिजिटल डेटा स्टोर होता है वो भी इसी सिद्धांत पर काम कर रहा है। तो यहां पर लाइट एक सेकंड के बहुत वे हिस्से तक फ्लिकर करती है और वो इंस्ट्रक्शन Internet कह लो या कुछ भी, साधारण साधारण भाषा में कहें तो Internet और वैसे कहें तो डिजिटल इंस्ट्रक्शंस जो भी, वो ट्रैवल करता है लाइट के जलने बुझने जलने बुझने पर, और रिसीवर उस जलने बुझने को डेटा में या Internet में कन्वर्ट करके आपके सिस्टम तक ले जाता है। बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी है, मैंने आपको इसके बारे में बता दिया। आप उस वीडियो को एक बार जाकर जरूर देखिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो जहां पर उन्होंने बताया कैसे उन्होंने पहाड़ी एरिया में Internet लगाया। मुझे बहुत अच्छा लगा तो मैंने सोचा इसके बारे में बात करना जरूरी है और मैं अपनी राय आपको दे दूं। बहुत ही स्मार्ट तरीका है Internet देने का और पर्यावरण को बचाने का, और ये स्टारलिंक और आईफोन की जो satellite कम्युनिकेशन है इसको ये बहुत ही पीछे छोड़ देगा। सिंपल है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और एथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज के तीन एथिकल हैकिंग कोर्सेज हैं, आसान भाषा में आपको एथिकल हैकिंग सिखा देंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good.